हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे white chicken की रेसिपी। बहुत ही हल्के फुल्के मसालों के साथ बनकर तैयार होता है। ये एक शाही डिश है और जब आपको कुछ अलग तरह का चिकन की ग्रेवी खाने का मन हो तो आप इस white chicken की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये रेसिपी बहुत ही आसानी से बन जाती है और उतनी ही टेस्टी और डिलीशियस बनके तैयार होती है। घर में कोई भी ओकेजन हो, पार्टी हो या फिर आपके कोई स्पेशल डे हो तो इस रेसिपी को आप अपने घर वालों को ज़रूर बनाकर खिलाएं, वो आपके दीवाने हो जाएंगे, वो भी मेरे स्टाइल में। तो ये white chicken की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, ये सभी को पसंद आने वाली है। जब आप एक बार आप इसको बनाएंगे तो घर वाले की डिमांड होगी कि आप इसको बार-बार बनाएं। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। white chicken बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई रख देंगे और उसमें डालेंगे रिफाइन oil और अच्छी तरीके से गर्म होने के लिए रख देंगे। और कुछ खड़े मसाले हमने रख लिया है। यहाँ पर एक टीस्पून जीरा, दालचीनी का टुकड़ा, दो elaichi और लौंग और एक टीस्पून kali mirch और सूखी हुई मिर्च चार पांच मैंने तोड़ के रख लिया है। यहाँ पर आधा किलोग्राम मैंने चिकन का इस्तेमाल किया है। इसको चार से पाँच पानी से अच्छी तरीके से धो लेंगे नमक डालकर। और चलिए यहाँ पर तेल हमारा गर्म हो गया है, उसमें हम ये चिकन को ट्रांसफ़र कर देंगे। और सबसे पहले हमें चिकन को खूब अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है ताकि इसका जो पिंक कलर है वो वाइट कलर में चेंज हो जाए और एकदम अच्छी तरीके से भून जाए और एक मज़ेदार खुशबू भी आने लगे। इसी पॉइंट में हम इसमें एक टीस्पून नमक डाल देंगे ताकि चिकन में हमारा नमक अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। हाई फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक इसको भूनेंगे ताकि इसका कलर चेंज हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने चिकन को खूब अच्छी तरीके से हाई फ्लेम पर चार से पाँच मिनट तक भून लिया है और इसका हल्का हल्का कलर चेंज हो गया। इसको हमें एक प्लेट में निकाल लेना है और इसी तेल का इस्तेमाल करना है। तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे जो हमने बचा के रखा है और उसमें खड़े मसाले हमें ट्रांसफ़र कर देना है। और थोड़ा सा इसको फ्राई करने के बाद इसमें दो बड़ी साइज़ की प्याज कटी हुई हम इसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरीके से हमें फ्राई कर लेना है। तो प्याज को हमें लाइट गोल्डन तक ही फ्राई करना है, ज़्यादा देर तक नहीं फ्राई करना है। चार से पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पर हम लगातार चलाते हुए इसको भून लेंगे। जब इसका हल्का हल्का कलर चेंज हो जाएगा तो इसमें हमें ऐड करना है अदरक लहसुन का पेस्ट। दो टीस्पून हमने अदरक लहसुन का पेस्ट इस्तेमाल किया है। उसको भी अच्छी तरीके से भून लेंगे ताकि अदरक लहसुन का जो कच्चा स्मेल है वो रिलीज़ हो जाए। और उसके बाद जब वो अच्छी तरीके से भून जाएगा इसमें हमें चिकन को ट्रांसफ़र कर देना है और एक कप पानी डालकर इसको ढक के अच्छी तरीके से पकाना है ताकि चिकन हमारा अच्छी तरीके से गल जाए। चार से पाँच मिनट तक ढक के हमने इसको खूब अच्छी तरीके से हाई फ्लेम पर पका लिया है ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है वो इसमें ड्राई हो जाए और हमारा चिकन एटी परसेंट तक कुक हो जाए। तो इसको हमने खूब अच्छी तरीके से पानी डालकर गला लिया है और लगातार चलाते हुए हाई फ्लेम पर हमें तीन से चार मिनट तक भूनना है। इसके बाद हमें इसमें कुछ पाउडर मसाले डालने हैं। तो एक टीस्पून डालेंगे kali mirch पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर, एक टीस्पून डालेंगे dhaniya powder और ये सारे मसाले इसमें डालकर इसको हमें चार से पाँच मिनट तक भूनना है। बस इन्हीं मसालों से ये हम white chicken बना के तैयार करेंगे। आप देखेंगे कितना शानदार और लाजवाब हमारा ये white chicken बन के तैयार होगा। तो ये मसाले डालकर हम इसको लगातार चलाते हुए अच्छी तरीके से भूनेंगे ताकि मसाला और चिकन अच्छी तरीके से हमारा भून जाए।
और जब आप मेरे टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करेंगे तो बहुत ही बेहतरीन आपका ये वाइट चिकन बनके तैयार होगा, वो भी मेरे स्टाइल में बहुत ही शानदार बनके तैयार होता है। इसमें हम दही का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे, सिर्फ क्रीम का इस्तेमाल करेंगे और इसी से हमारे ये वाइट चिकन बनके एकदम बेहतरीन तैयार होगा। तो मैंने यहाँ पर एक कप के करीब भर के मैंने क्रीम का इस्तेमाल किया है, ये अमूल क्रीम का हमने इस्तेमाल किया है। इसको हम डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से हमें मिला लेना है। तो यहाँ पर डालते वक्त हमें गैस के फ्लेम को लो कर देना है और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। क्रीम ऐड करने के बाद हमें इसको ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, बस तीन से चार मिनट तक इसको हमें पकाना है। तो इस तरीके से हमें इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और ढक के तीन से चार मिनट तक इसको पका लेना है ताकि हमारा क्रीम अच्छी तरीके से पक जाए। और तीन से चार मिनट तक पकाने के बाद जब आप इसका ढक्कन खोलेंगे तो इसकी खुशबू से सारा घर महक उठेगा। तो आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना क्रीमी, कितना एकदम परफेक्ट हमारा ये वाइट चिकन ग्रेवी बनके तैयार हुआ है। बहुत ही क्रीमी बनके तैयार होता है। इसको सर्व करते हैं और इसको आप रोटी से, कुलचे से, पराठे से, बटर नान से या फिर पुलाव से, जीरा राइस से किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसको एक बार ज़रूर अपने घर पे ट्राई करें, वो भी मेरे स्टाइल में। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये मेरी न्यू स्टाइल की वाइट चिकन की ग्रेवी आपको बेहद पसंद आई होगी और आप इसको अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें। कोई स्पेशल डे हो आपका तो आप इसको अपने घर पे ज़रूर बनाएं और मेहमानों को खिलाएं, अपने घर वालों का दिल खुश करें। इस रेसिपी को बनाकर खिलाइए, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो अगर रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। मिलते हैं हमेशा की तरह एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर।